Hey guys, welcome back to another new video. Guys, welcome to the Professor Tech Show. अगर चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया सब्सक्राइब करो, hit that notification bell and इस चैनल पर हम लोग बात करते हैं PC hardware, gaming and streaming related चीज़ों के बारे में। तो आज के Professor Technews में आप लोगों का स्वागत है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं भाई Ryzen 7000 के लॉन्च की खबर आ रखी है। ये जो है नोटबुक चेक नाम की वेबसाइट, उन्होंने आर्टिकल छापा है एंड जो सोर्स है वो है रेड Gaming टेक के यूट्यूब चैनल से। एंड जो सी पी यूज़ जिसके बारे में डिस्कशन हो रहा है वो सारी कैटेगरी से स्टार्ट होता है। हाउएवर लो एंड नहीं है, it starts from 7000 series में 7600 से, मतलब 7600 से, उसके बाद, अ, 7600 के बाद 7700X है, 7600 है नॉन एक्स मॉडल, अ, 7800X है, 7900X है, 7950X है। प्राइस जो है वो भी एक्सपेक्टेड कुछ रख-, लिखे गए हैं, जैसे कि 7600 जो है वो two twenty nine, अ, U S dollars के प्राइस पॉइंट पे आएंगे। इंडिया में अगर उसका देखेंगे तो 17,000 प्लस आप टैक्सेस लगा लो तो 20-22 हज़ार में लॉन्च होने की उम्मीद है। 5600 के प्राइस पॉइंट को रेप्लिकेट करेगा। 7600X two ninety nine, अ, डॉलर्स के प्राइस पॉइंट पे, तो इंडिया में कहीं ना कहीं पे ये अराउंड 27-28,000 के प्राइस पे आएगा। इनिशियली लॉन्च होगा, प्राइसेस ऊपर नीचे हो सकते हैं, these are just speculative prices. 7700X three forty nine, 7800X four forty nine U S dollars, 7900X five forty nine U S dollars and 7950X seven ninety nine U S dollars. So इनका जो लॉन्चिंग का टाइम है वो भी अप्रॉक्सीमेटली बताया गया है सितंबर 15 के आसपास होना चाहिए एंड ऑफिशियल अनाउंसमेंट जो है वो फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में हमको मिलना चाहिए। अर्ली प्राइसिंग्स हैं, ये चेंज भी हो सकते हैं, तो इसको just take it with a pinch of salt. इसके बाद गाइज हम लोग बात कर लेते हैं जी सीरीज़ के, अ, प्रोसेसर्स भी इसमें लॉन्च होने की उम्मीद है, जिसमें से 6600G हो सकता है, 6700G हो सकता है। दीज मे बी, अ, हो सकता है ये गलत रिप्रिंट किया हो, ये हो सकता है 7600G एंड सेवेंटी, अ, सेवन हंड्रेड जी भी इसको कह सकते हैं, छः कोर बारह थ्रेड एंड बारह कोर, सॉरी आठ कोर सोलह थ्रेड के साथ। प्राइसेस जो है वो 6600G या 7600G जो भी सही होगा उसका one ninety nine U S dollars है, जो कि अगर हम 7600 से कंपेयर करें तो it is a decent deal with I G P U. 6700G जो है अगेन अगर वो, अ, टू सेवेंटी नाइन डॉलर्स का प्राइस पॉइंट पे आया आठ कोर सोलह थ्रेड में, तो वो इसको pri-, अ, 7700X को अंडरकट करता है। तो most probably these will be the last generation C P Us जो कि लॉन्च होंगे। ए पी यूज़ जो थोड़े बाद में लॉन्च होते हैं उस हिसाब से 6000 सीरीज़ के जो ए पी यूज़ हैं वो हो सकता है, अ, you know पहले लॉन्च हो जाएं। 7000 के जो, अ, सी पी यूज़ हैं वो हो सकता है बाद में लॉन्च हो। अ, इसके अलावा रैप्टर लेक की जो ऑफरिंग्स हैं उसके से भी काफ़ी चीज़ें डिपेंड करेगा। सेवेंटी सेवन हंड्रेड एक्स जो है वो इनिशियली हो सकता है ना लॉन्च हो, 7600X एंड 7800X भी हो सकता है, अ, जो है पहले लॉन्च हो जाए और उसके बीच में कहीं पे 7700X को लॉन्च किया जाए।
ऑल्सो ये क्लेम किया गया है जो रेड gaming टेक का चैनल है उसमें कि Ryzen 7000 जो है वो सिक्स गीगाहर्ट्ज़ का जो फ्रीक्वेंसी स्पीड है उसको हो सकता है वो लोग मैच करें प्रिसीशन बूस्ट ओवरड्राइव जो पीबीओ बोलते हैं उससे थ्रू एंड अच्छे कूलिंग के साथ। एंड uh, जो ग्रेमॉन फिफ्टी फाइव नाम के एक ट्विटर यूज़र हैं उन्होंने ये बताया कि हो सकता है seventy eight hundred X three D जो कि थ्री डी वी कैश के साथ आएगा and seventy nine fifty X three D जो कि again three D V cache के साथ आएगा। तो आठ कोर एंड सोलह कोर के टॉप एंड वेरिएंट होंगे। एंड आपको पता है कि थ्री डी वी कैश जो है, अगर नहीं पता तो मैं बता दे रहा हूँ कि that helps in gaming and इसी की वजह से fifty eight hundred X three D जो है वो एक uh, दस हज़ार प्राइस पॉइंट पे ज़्यादा it is more than the price point of बारह कोर सोलह बारह कोर चौबीस थ्रेड वाले फिफ्टी नाइन हंड्रेड एक्स के आज की डेट में। तो fifty three eight hundred X जो है वो सिर्फ gaming को पॉइंट करता है, उनका जो थ्री डी वी कैश होता है वो uh, सिर्फ gaming में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। तो दैट इज़ वाई वो जो सी पी यूज़ हैं वो थोड़े प्राइस पॉइंट में हाई रहते हैं। तो this this is one of the news जो कि मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, इसीलिए I share with you guys. अगला जो न्यूज़ है दैट इज़ फ्रॉम आईफोन। या हम लोग जनरली पीसीज के बारे में कवर करते हैं और आज हम आईफोन के बारे में थोड़ा कवर करेंगे। And A fifteen bionic chip जो है हो सकता है हमको वही देखने को मिले आईफोन 14 के मॉडल्स में, not in the pro models. Pro models में हो सकता है आईफोन एप्पल का ए सिक्सटीन बायोनिक मिले, बट जो ऐप आईफोन 14 के जो नॉर्मल मॉडल्स रहेंगे, नॉन प्रो मॉडल्स जो कि एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कि आईफोन 14 एंड 14 मैक्स होंगे, उसमें आई ए फिफ्टीन के जो बायोनिक जो इस जनरेशन के आईफोन 13 सीरीज़ को पावर देते हैं उसी को थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ करके उसको प्रेजेंट किया जाए। And this was a news जो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा एंड you know काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। हो सकता है कि एप्पल जो है अपने pro and non pro models में एक डिफरेंस एक जनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ज़्यादातर लोग जो है they go for the pro models. तो let's see how that plays out, because pro models में अभी हमको जो है वो ड्रॉप नॉच भी मिलने वाला है, नॉट ड्रॉप जो बटन नॉच है वो मिलने वाला है। सो कहीं ना कहीं पे वो जो नॉच है वो सिर्फ 14 सीरीज़ में रहेगा, नॉन जो प्रो मॉडल्स हैं उसमें वो नॉच जो है अब वो एक डॉट पे आ जाएगा। सो अगेन uh, इसके अलावा छः जी बी रैम मिलने की उम्मीद है इन सारे you know generations में। एंड uh, हो सकता है जैसे कि ये आर्टिकल में भी कहा गया कि वाइडर गैप मतलब 14 एंड 14 प्रो मॉडल्स के बीच में एक ज़्यादा यू नो गैप डिस्टेंस बनाने की कोशिश की जाए ताकि लोग जो हाई एंड आईफोन 14 लेने जा रहे हो they go for the pro model if the budget allows for them. इसके अलावा गाइज स्टीम का PC hardware सर्वे लॉन्च हुआ है जो कि फरवरी 2021 से जुलाई 22 तक का है डेटा। एंड इसमें एक चीज़ आप ये आप देख सकते हो, जैसे कि अभी जो gaming का जो PC वीडियो कार्ड है बाय मैन्युफैक्चरर, उसमें एनवीडिया के पास लीड है 76.19% में, एएमडी जो है 14% पे, इंटेल जो है 8% पे है, and other graphic card is 0.21%। Other में पता नहीं कौन से ग्राफिक कार्ड आते हैं। हाउएवर ये जितने भी ग्राफिक कार्ड्स हैं तो इसमें जो ट्रेंड है वो आप यहाँ पे देख सकते हो कि।
जो एनवीडिया एंड AMD ने अपना मार्केट शेयर मोर और लेस जो है मेंटेन करके रखा हुआ है। D X eleven, D X ten and D X twelve systems का आप डेटा यहाँ पे देख सकते हो। प्रोसेसर यूसेज बाय मैन्युफैक्चरर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे AMD के जो प्रोसेसर्स हैं वो धीरे धीरे करके अपना मार्केट शेयर बढ़ा रहे हैं। Thirteen point five five percent, thirty one point five five percent पे अभी, वहीं पे इंटेल जो है sixty eight point four five percent पे है। एंड आप देख सकते हो इस ग्राफ से कि इंटेल ने अपना मार्केट थोड़ा सा लूज किया है as compare to AMD। C P U cores की अगर बात करें gaming में तो आप यहाँ पे देखो कि जो आठ कोर सी पी यूज़ हैं उन्होंने अपना जो एरिया है वो बढ़ाया है, five point five one percent पे है। छः कोर सी पी यू जो है वो eighteen point two eight percent पे है। फोर कोर सी पी यू जो है वो thirty two point five seven percent पे है। एंड दो कोर सी पी यू जो है वो eleven point three eight percent पे है। सो कहीं ना कहीं पे जो मेन स्ट्रीम मार्केट है that is divided between four core and six core C P U जो कि thirty two and thirty two percent के रेशियो पे चल रहे हैं। एंड वहीं पे एट कोर सी पी यू जो है वो एटीन परसेंट के लेके दे आर क्वाइट डिसेंट। इसके अलावा कुछ अदर्स भी हैं, मतलब उससे ज़्यादा आठ कोर से ज़्यादा या एक सिंगल कोर वाले सी पी यूज़ भी रहेंगे तो उनका भी एक मार्केट शेयर है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड फाइनली एक चीज़ और मैं कवर करना चाहता हूँ, जो वी आर हेडसेट्स का जो इशू है। तो वी आर हेडसेट्स की सेल्स की अगर हम बात करें या उनके वॉल्यूम की बात करें जो कि स्टीम में लिंक्ड है, तो उसमें ऑकुलस क्वेस्ट टू जो है वो सबसे ज़्यादा परसेंट पे है, fifty point three two percent पे। उसके बाद वाल्व इंडेक्स एच एम डी है जो कि है fifteen point two six percent पे। ऑकुलस रिफ्ट एस जो है that is on nine point eight eight percent. So and H T C Vive जो है वो है six point one nine percent पे। Windows Mixed Reality is at four point four percent and others at thirteen point nine one percent. So कहीं ना कहीं जो ऑकुलस क्वेस्ट टू है it is becoming the market leader in V R headsets. अगर आप लोगों को भी खरीदना है तो you guys can just look for this if you find it anywhere in India. And इसके बाद गाइज हम लोग जो अपना अगला चीज़ बात कर रहे हैं that is जो AMD के Ryzen 7000 series के जो सी पी यूज़ हैं वो अभी हमको D D R five sixty four hundred megahertz के स्पीड पे चलते हुए दिखे हैं। ये एक ट्विटर यूज़र हैं at the rate nine five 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 zero pro, उन्होंने ये क्लिप जो है उसको शेयर किया है जहाँ पे डी रैम फ्रीक्वेंसी जो है वो मतलब थर्टी टू जीरो टू दिखा रहा है which equals to sixty four hundred megahertz and that is quite high. D D R five में सिक्सटी फोर हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़, मेरा खुद के PC का जो रैम है वो D D R four thirty two hundred megahertz पे चला रहा हूँ एंड उसका जो स्पीड है रैम का वो that will be double, that is quite astonishing. And finally जो हम आज फाइनल जो न्यूज़ है वो ये है कि इंटेल के जो I nine thirteen nine hundred के सी पी यू है चौबीस कोर एंड बत्तीस थ्रेड्स के साथ आने की उम्मीद है। आठ हाई परफॉर्मेंस कोर्स विथ सोलह थ्रेड्स एंड सोलह एफिशिएंट कोर्स विथ सोलह थ्रेड्स। सो कहीं ना कहीं काफ़ी पावरफुल, आई थिंक सबसे highest core count C P U रहेगा जिसमें चौबीस फिजिकल मतलब कोर्स अवेलेबल हैं एंड बत्तीस थ्रेड्स हैं। मल्टी थ्रेडिंग नहीं है एफिशिएंट कोर्स में, that is decent, but 6.1 गीगाहर्ट्ज़ के स्पीड पे चलते हुए एक स्नैपशॉट इसका मिला है, which is again quite amazing. So AMD and Intel both are touching, both are trying to touch the six mega, six, uh, thousand megahertz या 6 गीगाहर्ट्ज़ का जो बेंचमार्क है उसको हिट करने की कोशिश कर रहे हैं। May not be possible with जो स्टॉक कूलर्स हैं उसके साथ पॉसिबल नहीं होगा, बट, uh, अच्छे कूलिंग सोल्यूशन के साथ एंड अच्छे मदरबोर्ड्स पे हम हो सकता है कि ओवरक्लॉक करके ये जो फ्रिक्वेंसीज हैं इनको हम अचीव कर पाएँ। 6.1 gigahertz it decently very high, very fast. Uh, मेरा Ryzen first generation 1700 8 core 16 thread CPU जो अभी 3400 मेगाहर्ट्ज़ पे चलता है, uh, या 3.4 गीगाहर्ट्ज़ पे, and, uh, I am telling you that it is very decently fast to work for me. मेरे लिए सारा काम मेरा कर देता है, चाहे कोई भी काम हो, it works without any issues है। तो आई कांट इवन कॉम्प्रहेंड कि इतने हाई एंड सी पी यूज़ जो हैं जो 6400 मेगाहर्ट्ज़ के रैम पे चल रहे हैं एंड, uh, 6.1 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पे, uh, हर कोर दौड़ रहा है, तो how much performance and power they are going to bring. Uh, these are something बहुत ही, you know, we are moving towards the high computational power era, जहाँ पे आपके जो सी पी यूज़ हैं आपको इतना पावर दे देंगे कि आप कोई भी टास्क जितना मर्जी लोड जो है आप अपने सिस्टम पे डाल सकें and you get the output what you want. So thanks a lot for watching guys, I hope you guys had fun watching this video. अगर चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया अभी तक तो subscribe, hit that notification bell. फिर मिलता है अपने अगले वीडियो में। स्टे ऑसम, स्टे सेफ, जय हिंद।